देखिए मन के हारे हार हैं और मन के जीते जीत तो आज मैं बात करने जा रहा हूँ Power of Willpower के बारे में देखिए क्या होता है जिसके अंदर Willpower है न वो Willpower से सब कुछ जीत सकता है सारी दुनिया जीत सकता है कई एक्जामपल है मेरे पास तो बात करते हैं अपन नहीं बनाए हैं अगर इंसान चाहे तो कह नहीं कर सकता चक्तान के उपर दारारी डाल सकता है पत्थर बे दारारी डाल सकता है और देखा जाये तो ये जो बड़े बड़े पहाडों के उपर जो रास्ते बनाए हैं सब इंसानों नहीं तो बनाए है देखी क्या था कि आज जो मैं बात करने जा रहा हूँ Will Power की Power के बारे में तो है क्या एक बहुती मशूर मुक्केबास था मुहमद उसका ग्याना था कि क्या चीज जादा बड़ी है Will जादा बड़ी कि स्किल जादा बड़ी किसी ने उससे पूछा तो उसने बताया कि Will is more important than skill तो उससे पूचा गया कि बई कैसे Will skill से रदा important कैसे तो उसने कहा देखो जब मैं लड़ाई लड़ता हूँ तो लड़ाई लड़ते वक्त जब मुझे कोई मारता है और जो मैं उससे जब लड़ाई लड़ता हूँ तो मेरी skill काम आती है और जब opponent मुझे उठाके गिरा देता है तो जब मैं गिर जाता हूँ और मुझे गिर गे वपिस उठा होता है तो वहाँ पर मेरी skill काम आती है कही न्हीं अनदर से मेरा मन बोलता है और मेरी will बोलती है कि उठ मुम्मद वपिस उठ उठके फिर से खड़े होना है और फिर से इसको मारना है फिर से चित करना है तो वहाँ पर मेरी will काम आती है skill काम नहीं आती तो ऐसे कहीं मेरे पास example है कि जिसके अंदर इंजान अपने winces है सब कुछ कर सकता है तो यह इंजान को जो अपने will को समझना है will को check करना है तो वो उसकी adverse परिस्थितियों में जो उसकी परिस्थितियां उल्टी होती है उसकी अंदर ही उसकी जो will है उसको समझ में आती है कि मेरी will मेरे अंदर कितनी है समय जो होता है देखो हमेशा ठोकर मारता है गिराता है और विल जो होती है वो हमेशा क्या बात बोलती है नहीं फिर उटके खड़ा होना है फिर आगे बढ़ना है तो विल इनसान को हमेशा अपनी बड़ी रखनी चाहिए और मेरे पस इस एक नहीं सरे एक्जामपल है इस सीच के उपर और अगर आपको आज एक बहुती को चूरत म इस सीच का एक्जामपल दूँ तो हमें विल के बारे में जो सीठना है आपको बताऊंगा अपनी सीता मता के उपर जो सीता थी उनको उठा के ले के थे रामण सीता को रामण उठा के लेकर चले गए तो दोनों भाई दोनों भाई भगवान शरी राम और लक्ष्मन बड़ परिशान हुए पैरों में चपल नहीं कहां जाके डूढ़ने किदर जाके डूढ़ने एक परिस्थिती को समझने की कोशिश करें कि कहां किसी की पत्नी को कोई उठा के लेके चला गया हो और वो बिचारा दरद धूढ़ने पता नहीं कूँसे दिशा में जाना है कहां पर रामण को मारा तो था क्या कि जब अपने रस्ते पर चल रहे थे मैं इसी चीज के उपर सोड़ी सुनाने जा रहा हूँ तो जब डूढ़ने निकले वो तो निकलते निकलते उनको रस्ते में जटायू मिल गया और जटायू जो है मरनासम की स्थिती के उपर था तो उससे प जटायू ने जब अपने प्राण अभी तक इसलिए नहीं त्याग थे क्योंकि मुझे ये जो इन्फॉर्मेशन है आपको दे रही थी तो अगर अब बस मुझे जी के क्या करना है अब मैं अपने प्राण त्याग रहा हूँ क्योंकि मेरे प्राण अब तक इसलिए बचे जो मैं आपको जो है इन्फॉर्मेशन देना चाहता था तो फिर क्या हुआ कि आएगी की स्तिती के अंदर उसने ये बात बोली कि अगर आपकी हनुमती हो जडायू ने ये बात बोली बगवान शरी रहाम को अगर आपकी हनुमती हो तो मैं जब आपके सेवा करते हुए अब तक मैं अपने प्राण समाल के रखें हुए थे तो मैं जब जा रहा हूँ तो मैं जाऊंगा तो तो स्वर्ग में जाने पर जो महाँ पर आपके पिता जी मुझे मिलेंगे राजा देशरत तो आपकी अगर अनूमती हो तो मैं उनको बोल दो कि मेरे प्राण किस तरीके से मैंने त्यागे अपने किस परिस्तिती के अंदर मेरे को यहाप प्राण त्यागने पड़ गए कि रावण ने मेरे इस तरीके से पर काट दी और मुझे जानब मुझे अपने प्राण त्यागने पड़े तो भगवान शरी राम का बहुती संदर जवाब था उन्होंने वोला कि भई तुम मत बोलना ये बात मेरे पिटा जी को ये बात मत बोलना कि किन परिस्तितियों के अंदर रावण ने तुमको कैसे मारा और कैसे तुमने को अपनी खुरान त्यागने पड़े मैं उसको डूंडूंगा ठीक है मैं उसको डूंडूंगा हलालकि जटाइयों ने बात बता दी थी यी दक्षन दिशा के अंदर रावण जो है सीता को लेकर गया है तो उन्होंने बोला मैं जो है दो रावण गाए नहीं उसके पूरे कुल का नाश्ट करूंगा तो ये होती है power of willpower देखा भगवान शरी राम के अंदर कितनी will थी, कितना power था कि उन्होंने वोला खाली रावड का नहीं उसके पूरे कुल का विनाश करूँगा और जब वो मेरी हातों से मरेगा और मेरे हातों से मरेगा तो पात्तपक किए जाएगा वो भी स्वर्ग में, और स्वर्ग में जाएगा तो वहाँ जाएकर खुद इस बात को बताएगा कि मैं जो मैंने इस तरीके से काम किया और ऐसे मैं मर गया, ठीक है तो ये भगवान शरी राम से हमको इस बात को सिंगना चाहिए कि हमें अपने विल को उंचा रखना है, अगर विल आपके अंदर है, तो हर परिस्तिती को आप अपने संकट को, हर संकट को आप जेल लेंगे, हर परिस्तिती को जेल लेंगे, लेकि अगर आपको अपने विल को उंचा करना है, विल को बढ़ाना है तो अपनी विल को बढ़ाना चाते हैं तो फास्ट रखें कभी भी ऐसा सोच लें कि आज के दिन मैं ये चीज नहीं खाँगा, आज के दिन अन्न को ग्रेंड नहीं करूँगा, आज के दिन का चलाते वक्त अपनी FM ली सुनूँगा ऐसा कोई भी विल ले ले लेंगे कोई भी संकल्प ले लेंगे उससे आपकी विल कहीं न कहीं बढ़ेगी तो आज की इस स्टोरी से आज इस मोटिवेशन से मैं आप लोग कोई बदाना चाहता था इसको वीडियो अच्छा लगा इसको लाइक कर दें सबस्क्राइब करतें शेयर कर दें मिलते हैं नेश वीडियो के साथ तब तक के लिए हो के टाटा बाई बाई